साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर मैं आपके लिए एक नई साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, किसी नगर में हरिदत्त नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उस ब्राह्मण की खेती बड़ी ही साधारण और थोड़ी सी थी, इसीलिए अधिकांश समय वो ब्राह्मण खाली ही रहा करता था। एक बार वो ब्राह्मण ग्रीष्म ऋतु में अपने खेत पर वृक्ष की शीतल छाया में लेटा हुआ था। सोए सोए उसने अपने पास ही सांप का एक बिल देखा तो उसने देखा कि उस पर सांप फन फैलाए बैठा था। साध संगत जी, सांप को देखकर वो ब्राह्मण सोचने लगा कि हो ना हो यही मेरे क्षेत्र का देवता है और मैंने कभी इसकी पूजा नहीं की, इसलिए मैं आज इसकी पूजा ज़रूर करूँगा। ये विचार मन में आते ही वो ब्राह्मण उठा और कहीं से जाकर दूध मांग कर लाया। उसने एक मिट्टी के बर्तन में दूध रखा और बिल के पास जाकर बोलता है कि हे क्षेत्रपाल, आज तक मुझे आपके बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसीलिए मैं किसी तरह से आपकी पूजा अर्चना नहीं कर पाया। आप मेरे इस अपराध के लिए मुझे माफ़ कीजिए और मुझ पर कृपा कीजिए और मुझे धन धान्य से समृद्ध कीजिए। साध संगत जी, इस प्रकार से प्रार्थना करके उस ब्राह्मण ने उस दूध को वहीं पर रख दिया। फिर वो अपने घर को लौट आया। दूसरे दिन प्रातःकाल जब वो ब्राह्मण अपने खेत पर आया तो सबसे पहले उसी जगह पर गया, उस सांप के बिल के पास। वहाँ उसने देखा कि जिस बर्तन में उसने दूध रखा था उसमें एक स्वर्ण मुद्रा रखी हुई है। अब ब्राह्मण ने उस स्वर्ण मुद्रा को उठाकर रख लिया और उस दिन भी उसी तरह से उसने सांप की पूजा की और सांप के लिए दूध रखकर चला गया। अगले दिन प्रातःकाल उसको एक और स्वर्ण मुद्रा मिली। इस प्रकार वो ब्राह्मण नित्य पूजा करता रहा और अगले दिन उसको एक स्वर्ण मुद्रा मिल जाती थी। अब कुछ दिनों के बाद उस ब्राह्मण को अपने किसी काम से दूसरे शहर में जाना पड़ा। उसने अपने पुत्र को उस स्थान पर दूध रखने का निर्देश दे दिया। अब उस दिन उसका पुत्र गया और उसने वहां पर दूध रख दिया। दूसरे दिन जब उसका बेटा दोबारा दूध रखने गया तो उसके बेटे ने देखा कि वहां स्वर्ण मुद्रा रखी हुई है। तो ब्राह्मण के लड़के के मन में लालच आ गया। उसने सोचा कि निश्चित ही सांप के बिल के नीचे ढेर सारा स्वर्ण भंडार होगा, जबकि उसे खोदने में ये डर था कि सांप काट लेगा। तो ब्राह्मण के लड़के ने दूध रखने के बाद सांप के बाहर निकलते ही उसे लाठी से मारने की कोशिश की।
अब उस कोशिश में सांप तो नहीं मरा, पर गुस्से में आकर सांप ने ब्राह्मण के लड़के को काट लिया और उसके लड़के की वहीं मृत्यु हो गई। साध संगत जी, हम बेवजह कुछ बिना सोचे समझे आकर्षक लगने वाली चीज़ों की ओर आकर्षित होकर जल्दबाजी कर बैठते हैं, जबकि हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लालच हमेशा नुकसान ही लेकर आता है। एक बार एक गरीब ब्राह्मण था, उसको अपनी बेटी की शादी करनी थी। ब्राह्मण ने सोचा कि उसे कथा करनी चाहिए, क्योंकि कथा करने से कुछ पैसा आ जाएगा तो उसकी लड़की की शादी के लिए कुछ पैसा इकट्ठा हो जाएगा। साध संगत जी, ऐसा विचार करके उसने भगवान श्री राम के मंदिर में बैठकर कथा करनी आरंभ कर दी। अब ब्राह्मण के मन का भाव ये था कि कथा सुनने के लिए कोई श्रोता आए चाहे ना आए, पर भगवान तो मेरी कथा सुन ही लेंगे। साध संगत जी, अब पंडित जी कथा करते थे तो उनकी कथा में थोड़े से श्रोता आने लगे। एक बहुत कंजूस सेठ था। एक दिन वो मंदिर में आया। जब वो सेठ मंदिर की परिक्रमा कर रहा था तभी उसे मंदिर से कुछ आवाज़ सुनाई दी। उसे ऐसा लगा कि दो व्यक्ति आपस में बातें कर रहे हैं। सेठ ने कान लगाकर सुना तो सेठ को लगा कि भगवान श्री राम हनुमान जी से कह रहे हैं कि इस गरीब ब्राह्मण के लिए 100 रुपयों का प्रबंध कर देना, जिससे कि कन्यादान ठीक से हो जाए। हनुमान जी ने प्रभु श्री राम से कहा कि ठीक है महाराज, इसके 100 रुपये पैदा हो जाएंगे। अब सेठ ने ये सुना तो वो कथा समाप्ति के बाद पंडित जी से मिला और पंडित जी से कहने लगा कि महाराज, आपकी कथा में कुछ रुपए इकट्ठे हो रहे हैं या नहीं। पंडित जी ने सेठ से कहा कि कथा में श्रोता तो बहुत कम आते हैं, तो रुपए पैसे इकट्ठे कहाँ से होंगे। सेठ ने पंडित से कहा कि मेरी एक शर्त है, कथा में आपको जितना भी पैसा मिलेगा वो आप मुझे दे देना और मैं आपको 50 रुपये दे दूंगा। अब पंडित जी ने सोचा कि उनके पास कौन से इतने पैसे आते हैं, 50 रुपये तो मिल जाएंगे। तो पंडित जी ने सेठ जी की बात मान ली। साध संगत जी, ये बात तब की है जब 50 रुपया बहुत बड़ा धन हुआ करता था। इधर सेठ की नीयत ऐसी थी कि भगवान की आज्ञा पालन करने के लिए हनुमान जी 100 रुपये तो पंडित को ज़रूर देंगे और मुझे तो सीधा सीधा 50 रुपये का फ़ायदा हो जाएगा। साध संगत जी, जो लोभी और लालची इंसान होते हैं ना, वो हमेशा पैसों के बारे में ही सोचते हैं। अब सेठ ने भगवान जी की बातें सुनकर भी भक्ति की ओर ध्यान नहीं दिया, बल्कि वो पैसे की ओर आकर्षित हो गए। अब सेठ जी कथा के उपरांत पंडित जी के पास गए और कहने लगे कि पंडित जी, कथा में कितना रुपया पैसा इकट्ठा हुआ है।
अब सेठ के मन का विचार था कि हनुमान जी 100 रुपये तो भेंट में ज़रूर दिलवाएंगे, मगर पंडित जी ने कहा कि 5-7 रुपये ही आए हैं। अब सेठ को शर्त के मुताबिक 50 रुपये पंडित जी को देने पड़े। अब सेठ जी को भगवान पर बहुत गुस्सा आया कि हनुमान जी ने पंडित जी को 100 रुपये क्यों नहीं दिए। साध संगत जी, अब वो सेठ बहुत गुस्से में था। वो गुस्से में मंदिर गया और हनुमान जी की मूर्ति को उसने हाथ से धक्का मारा और धक्का मारते ही सेठ का हाथ मूर्ति से चिपक गया। अब सेठ जोर लगाए अपना हाथ छुड़ाने के लिए, पर उसका हाथ हनुमान जी की मूर्ति से छूट ही नहीं रहा था। सेठ हर तरह से नाकाम रहा अपना हाथ छुड़वाने में। साध संगत जी, सेठ को फिर से आवाज़ सुनाई दी। सेठ ने ध्यान से सुना। भगवान हनुमान जी से पूछ रहे थे प्रभु श्री राम कि तुमने ब्राह्मण को 100 रुपये दिलवाए हैं कि नहीं। तो हनुमान जी उनसे कहने लगे प्रभु श्री राम से कि महाराज प्रभु, 50 रुपये तो मैंने पंडित जी को दिलवा दिए हैं और बाकी के 50 रुपयों के लिए सेठ को पकड़ रखा है। अगर सेठ 50 रुपया और देगा तभी उसे छोड़ेंगे। साध संगत जी, अब सेठ ने सुना तो उसे विचार आया कि मंदिर में लोग आकर जब मुझे देखेंगे कि मेरा हाथ मूर्ति से चिपक गया है तो मेरी बहुत बेइज्जती होगी। वो चिल्लाकर बोला, हनुमान जी मुझे छोड़ दो, मैं 50 रुपये दे दूंगा। अब हनुमान जी ने सेठ की बात सुनकर उनसे 50 रुपये लेने का वादा किया और तब जाकर सेठ जी को छोड़ा। साध संगत जी, सेठ ने जाकर पंडित जी को 50 रुपये दे दिए। इसीलिए साध संगत जी, कहा जाता है कि लालच का अंत हमेशा बुरा ही होता है। सेठ जी को अपने लालच की वजह से ही 100 रुपये पंडित जी को देने पड़े। आपको ये साखी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.